किस अस्पता हमें हुआ है सर हम लोग मर्ड़ा में रहते हैं मैं और मेरे हस्बेंट अब इस खोली में हम लोग भिहार आये हुए थे सर खोली बनाने के लिए पूरी शामली का गेट टूगेदर था 9th April को मेरे हस्बेंट की तव्यत खराब हुई फीवर हुआ उनको काफी थे हमने कोरोना का दो दो तीन तीन बार टेस्ट करवाया नेगेटिव आया आटी PCR के लिए दिया तो वहां पे भागलपूर में सर भागलपूर में थे हम लोग वहां पे एक दिन दो दिन वेट करते कर रिपोर्ट नहीं आया फिर हमने नोईडा के एक डॉक्टर है उनसे कंसल्ट किया वीडियो कंसल्टेशन से उन्होंने बोला कि सिटी चेस्ट करवाना है हम लोग भागलपूर गए और सिटी चेस्ट करवाए तो उसमें उनका इंफेक्शन आया 60% लंग्स उनका उसमें इं मेरी मदर की तब्यत खराब थी मेरी ममी और मेरी हस्बेन दोनों एक साथ एडमिट हुए उहां पर इतनी लापरवाही हुई उनके साथ इतनी लापरवाही हुई दॉक्टर्स आते थे बस विजिट के लिए 10 मिनट देखके गए उसके अलावा जितनी भी वहाँ पर नर्स थे सारे के सारे जलात थे सर कोई दवाई तक नहीं देना चाहता था पेशन मेरी मदर टचुड बेटर कंडिशन में थी थोड़ी मेरे हस्बेन बोल भी नहीं पा रहे थे उस समय तक इशारे से पानी का ऐसे से बताते थे लेगिन उनको पानी नहीं पिलाता था सर वो मुझे हार के फोन करते थे कि पानी पिला दो जब मैं अंदर जाती थी तो यह लोग हला करते थे कि क्यों जा रहे हो अंदर फिर भी मैं जाके उनको पानी पिलाती थी जूस पिलाती थी रेमडी सिवीर इंजेक्शन का नाम आप लोगों अभी तक सब ने सुन लिया होगा कि कितनी मुश्किल से मिल रहा है डॉक्टर ने वहां सजेस्ट किया मेरे दो दो पेसेंट थे वहां हमने बहुत मुश्किल से अरेंज किया जब वह इंजेक्शन मिला तो थोड़ी दिर बाद वहां पे मेरे हस्मेन को मैंने देखा कि उन्होंने दो तीन बार पॉटी किया था और यूरीन पास किया था कोई क्लीन करने नहीं आ रहा था सर छे घंटे से वह उसी गंदगी पर पड़े हुए थे उन्होंने मुझे फिर फोन किया बस फोन कर पाते थ मिस्ट कॉल आती थी मैं समझ जाती थी कुछ परिशानी है उनको जब मैं गई तो मैंने देखा पूरे गंदे बेट पे मेरे हस्मेंट छे फिर दो इंच के सर पूरे गंदे पर वो सोय हुए थे सर मैंने जबरदस्ती सब को बुलाया एक आदमी था जोती कुमार करके जोती कुमार एक कम पाउंडर था होहाँ पर जोती कुमार कम पाउंडर है वहां का मतलब जो अदेंदेंट सब होते हैं न वह है लड़की नहीं है लड़का है जोती कुमार उसको मैंने रिक्वेच किया कि भाया प्लीज आप मेरे हस्में की मदद कर दीजिया रात में यह लोग पूरा पसीना उनको चल गया, कुछ बोल नहीं पा रहे थे वो, जब हम लोग ठीक थे ना, मैं बाहर निकलती थी ना, कोई मुझे ऐसे देखता था ना, नॉर्मली ही, तो कहते थे आख निकाल लूँगा, क्या सोच के इसको देख रहे हैं, और मेरे हस्बेर उस इन बेट पे परे हुए देखते रहे हैं, कि मेरे वाहिप का कोई दुपट्टा कहीच रहा है, और जब मैंने उस आदमी को देखा ना, तो वो मुस्कुरा रहा था, मैंने ऐसे तुपट्टा कहीचा, और मैं कुछ नहीं बोल पाई, डर से, कि मेरे हस्बेर नहीं पे हैं, मेरे माँ यहां पे हैं, यह लोग कुछ कर देगा, इस दर से मैं कुछ नहीं, बाहर निकली मैं बाहर निकल के मैं दाहराम से बाट गेई, कोई नहीं आया और अंकल ने दम तोड़ दिया ऐसे तीन चार लोग उस दो तीन दिन के अंदर दम तोड़े हैं बिना केर के बिना नर्स के आए सारी नर्स टेबल कुरसी लगा के सो जाती थी कहती थी पागल हो गए हैं हम ही अब मड़ जाएंगी इस कोरोना के चक्कर में तो माया गंज की और हालत खराव आसीओ में चार बेड था मेरे हस्बेन के बगल वाले बेड पर चार लोग छे से सात घंटे में चार लोग खतम हुएं क्यूं खतम हुएं वो नर्स को बुला रहे थे सिस्टर आजा ओ दिक्का थोड़ी है और सिस्टर नहीं आती थी एक अंकल अधिर हैं तो गुदातीयद खिर गे पूरा सर फूट गिया ब्लाट ब्लाड़ और मर गए हूं लहीं पैक एतना मेरे हस्बेंट ड़के शाम होते होते मेरे हस्बन की तब्यात अचानक से खराब होने लगी पूरा ये सब ड्राई हो गया एक लेयर वाइट कलर का जम गया उनके ऊपर बहुत ज्यादा तब्यात खराब हो गई हम लोगों को समझ भी नहीं आ रहा था कि हो क्या रहा था अचानक से मेरे दिमाग में आना डॉक्टर को कम से कम पाफ छे बर मेरी बहन बुलाने गई है कि कोई डॉक्टर था ही नहीं डूक्टर था ही नहीं दूगे नहीं जब हमने देखा जाकर सर लाइट औफ अफ इमरजेंसी के नाइट डॉक्टर्स का लाइट औस और सब नीचे बिछा के मूवी देख रहे हैं और मेरे दीदी बहुत जाके चिलाई तब एक डॉक्टर आये वहां से, तो उन्होंने देखा क्या, कि मास्क पाइप होता है ना वो पाइप ही नहीं लगाया था सर, बस मास्क लगा के छोड़ दिया था, ऑक्सिजेन अप्लाई आ ही नहीं रहा था, जब बहुत कम हो गया था, व मेरे हस्बेन तुरंत भी जिंदा हो गए उस दिन से उनके दिमाग में ओक्सीजन की किलत का डर बैठ गया सर बहुत साथ गंटे बिन ऑक्सीजन के रहे सर लड़ते रहे लड़ते रहे फिर उस दिन इतना वो डर गए वो बोले नहीं आप हमको कहीं बाहर लेके चलो दिल्ली म हम पतना आए राजिश्वर हॉस्पिटल में सर पतना आए यहां पर इन्होंने कहा आइसीव में अटेंडेंट नहीं अलाओड है नहीं जाओगे आप मेरे हस्बेन रोने लगे कि मेरी वाइफ को बस भेज दो वो रही कि तो मैं ठीक हो जाओंगा इन लोगोंने नहीं अला है कि सर प्लीज बेंड कर दीजिए वह हम लोग देख लेंगे ना एक डॉक्टर निकले मैंने बोला वह मेरे हद्बन अंदर से ना इसे आशे कर रहे थे बुला रहे थे सब को मैंने का सर वह बुला रहे किसी को बाहर से तो एक डॉक्टर मुझे कहता है अरे छोड़िये न कि अब मेरे से नहीं रहा होगा मुझे किसी तरह से अंदर भीजवाई है तब उन्होंने जबरदस्ती मुझे अंदर भेजा और 37 से 74 मैंने कर दिया 10 मिनट में मेरे बाबू का मेरे बाबू का ऑक्सीजन लेविल मैंने बढ़ा दिया उसके बाद इन लोगों ने मुझे बो पंद्रह दिन तक सर एक टेबल पर एक लगास्तार में बैठी हूँ आज एक महिना पर मैंने ब्रश किया है सर एक महिने पर ब्रश किया है मैंने बाबू को बहुत ठीक कर दिया इतना स्ट्रॉल लगा कि सर मास्के अंदर से स्ट्रॉल लगा कि बाबू को मैंने जूस दाल सब कुछ पिलाया सर इतने ठीक हो गए ना कि जो डॉक्टर फर्स्टे बोला था यह बचेगा नहीं वो डॉक्टर सर तीन चार दिन बाद कहता है टचुड क्या कर दिया आपने इनके साथ यह तो एकदम ठीक हो गएगा जब का फाइड दिया आप दोनोंने मिलके मुझे क्या फाइड दे रही हो और यह लोग मेरे 기ो खतम कर देंगे इतना ओक्थ्जिएन का किलध सर इतना दो बाबो डड़ गया बहुत जादा ऑक्सिजंध सिलिंडर देखता था और मों agement रेगा उंदर में था जिए फैस्टाल वालेया को और controlled kढ़ gaat यह फो हूं लिए भाभ खड़िदे उन ही से हम भी खड़िदे सर मैंने भी खड़िदा क्या करते क्या करते हमें भी तो चाहिए था पर्सों सर सुबह में हमारे पास एक ही सिलिंडर था पाइप लाइन बंद हो गया मेरे हस्बंड को बाइप लगा हुआ था उनको दो सिलिंडर से जाना था एक ही सिल जिंदर मांगते कहीं नहीं मिला, sir मेरे हस्पेंड खतम हो गए मेरे हस्पेंड खतम होगे, sir मेरे बाबू चलागे हम को छोड़के यहाँ पे साथ यहाँ पर भी, sir यहाँ पर राजेश्वर में, डॉक्रड अखिल्यश गंदे गंदे इशारे कर रहा था मुझे सर, चलता था ना तो मुझसे स्ट के क्रास करता था सर, मैं इग्णोर कर देती थी कि मेरा हस्में रहा पर बढ़ना कर बाहर हो था चपल खोल के मैं मारती सर ऐसे हिंसान को, वहां पर माया गंग होस्पिटल में, डॉक्टर्स कोई भी कर देते हैं, एंट्री सब किया हुआ रहता है, यह बड़े डॉक्टर आए, यह बड़े डॉक्टर आए, उन्होंने पैसेंट को देखा, नहीं बुला इसकी आफिजो थरेपी हुआ, पैसेंट को कुछ नहीं, मतलब सीपैप पे पड़ा हुआ पैसेंट और उसको देखने के लिए किसी को, यह बड़े हैं, यह बड़े हैं, परसो तो मेरा बाबू गया है, अभी सबसे पहले तो मैं चाती हूँ कि सारे जगा ही, सबसे पहले तो मुझे कोई प्लाटफॉर्म मिले जिस पर मैं यह बोल सकूँ टीवी पर जाके, ताकि लोग बचें, अब जिसके सा करणा अब जाना में ना जो यह बोल जाते हैं कि पेसेंट का ख्यायाल डॉक्टर रखेंगे, वह जा कि अपने पेसेंट ख्याल रखेंगे नहीं तो सम मर जाएंगे, सर्, सम मर जाएंगे, एक डॉक्तर एक दिन आयर, राजिश्वर में, कहते हैं, अरी यह बेड अभी तक नहीं खाली हुआ है, मतलब यह आदमी अभी तक नहीं मड़ा है, एक आदमी के बारे में, आप सोचो सर जरासा, आप सोचो सर जरासा, मेरे हसमें को वेंडिलेटर पे नहीं रखा सर, वो शायद बच जाते, और जब मेरे मेरे मेरी एक फ्रेंड है डॉक्टर उसने बात की कि आपने वेंडिलेटर भी क्यों नहीं रखा, तो जूट कह रहे हैं कि फैमली वालों ने मना किया, जब कि हम से कोई हमें कोई सजेशन नहीं आप एक इसे वेंडिलेटर पे आप रख सकते हैं, कुछ भी नहीं तर, वो बस वेट कर रहे थे कि ये बेट खाली हो, जब कर दो, कि हमें अजरा हुआ कर दो, जूब कर दो किया है।